Dosto Aaj के इस video में हम बात करेंगे Bihar Beltron में जो नई भर्ती निकाली गई है स्टेनोग्राफर के पदों पर, इसका फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी प्रोसेस आपको इस video में बताई जाएगी। आपको बता दें, स्टेनोग्राफर के पदों पर नियुक्त होने के लिए आपकी जो योग्यता होगी बारहवीं पास तो होनी ही चाहिए, कंप्यूटर तथा जो हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग है वो आपके पास होनी चाहिए और स्टेनोग्राफी का ज्ञान आपके पास होनी चाहिए। 18 साल न्यूनतम उम्र होनी चाहिए और अधिकतम उनसठ साल है तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो अगर आप इस प्रकार की योग्यता धारक है तो जरूर इसके लिए अप्लाई करिए। अच्छी खासी बहाली इसमें है, क्योंकि स्टेनोग्राफर की बहाली काफ़ी लंबे समय के बाद आया है और 20 तारीख से आप सभी का डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी बहाली होने जा रही है, तो उसका अलग से video मैं लाऊंगा। अब इससे जुड़ी सभी जानकारी हमारे official website OnlineUpdateSTM dot in पर लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में Bihar Beltron Stenographer vacancy 2024 वाले लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। आप एक बार अपने स्तर से जानकारी को जरूर पढ़ लीजिएगा। नीचे आने के बाद इंपॉर्टेंट लिंक में ऑनलाइन अप्लाई का डायरेक्ट लिंक दिए गए हैं, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, ये वेबसाइट ओपन होगा, इसको क्लोज करना है और यहाँ से I agree वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब नीचे आएंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है, जिसमें सबसे पहले कैंडिडेट का जो फर्स्ट नेम होगा डालना है। जैसे मान लीजिए किसी का नाम राम कुमार शर्मा है तो उनका फर्स्ट नेम जो होगा राम होगा, कुमार उनका मिडिल नेम में होगा और शर्मा जो होगा लास्ट नेम में होगा। सिर्फ किसी का नाम सिर्फ राम कुमार है तो राम उनका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम जो हो जाएगा यहाँ पर कुमार उनका हो जाएगा। इस अकॉर्डिंग आपको फिल करना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि यदि आपने कभी भी अपना नाम चेंज किया है तो एस करेंगे और नहीं किया है तो यहाँ पर आप नो करेंगे। एस करेंगे तो आपका नया जो नाम है वो होगा उसका जानकारी आपको देना है, नहीं किया तो नो करेंगे, जानकारी नहीं डालनी है। अब डेट ऑफ बर्थ आपसे पूछी जाती है तो सबसे पहले जो आपका साल होगा यहाँ से आप अपना साल को चुनिएगा, जो महीना होगा और जो डेट होगा उससे इस प्रकार आप चयन करेंगे। आपका एज यहाँ पर बता देगा। नीचे आना है, आपका जेंडर क्या है, मेल है या फीमेल है वो बताएंगे, मोबाइल नंबर बताएंगे, उसी नंबर को दोबारा डालेंगे। अल्टरनेट नंबर है तो दीजिए, अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी को दोबारा डालना है। एक ऑप्शन मिलेगा जनरेट OTP का, जिस पर आपको क्लिक करना है। नीचे आना है, डिक्लेरेशन देनी है, I agree वाले विकल्प पर क्लिक करना है, कैप्चा कोड को डालना है, री वेरीफाई वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब इसमें देखना है कि आपका जो नाम है सही है, लास्ट नेम नेम सही है, डेट ऑफ बर्थ सही है, जेंडर सही है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही है, तो सभी चेकबॉक्स पर टिक करें। एक ऑप्शन यहाँ पर सबमिट का मिलेगा, जिस पर क्लिक करें, ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट होता है। अब यहाँ से आपको क्लोज वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर ऊपर में ही आपको एक ऑप्शन दिए गए हैं गो टू एप्लीकेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने इसका फॉर्म खुलता है।
जिसमें सबसे पहले आपका पर्सनल डिटेल खुलता है, जिसमें जो जानकारी आपने फिल किया है वो आपका फिल रहता है। नीचे आने के बाद आपसे पूछा गया कि आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड अन्यथा अनमैरिड वाले विकल्प पर क्लिक करें। रिलीजन बतानी है, किस धर्म से आप बिलोंग करते हैं, पिताजी का नाम डालना है, कोई विवाहित महिला है तो अपने हस्बैंड का भी नाम दे सकते हैं, माताजी का नाम आप देना चाहे तो दे सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। जहाँ पर भी ये स्टार बना हुआ रेड में वो जानकारी आपको देना जरूरी है। बाकी नीचे आएंगे, पोस्ट डिटेल में आपको बताना है, क्योंकि स्टेनोग्राफर की बहाली है तो स्टेनोग्राफर चुनेंगे। अब यहाँ पर कैटेगरी वाले डिटेल में जैसे नेशनलिटी आपको इंडियन चुनना है, अगर आप बिहार के निवासी है तो यहाँ पर एस करेंगे, बिहार से बाहर वाले हैं तो यहाँ पर आप नो करेंगे। तो आपको यहाँ पर देखिए अपना स्टेट का नाम बताना है और आपका जो कैटेगरी होगा यूआर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर बिहार वाले हैं तो एस करेंगे तो आपका सभी कैटेगरी का नाम मिलेगा, आप अपना कैटेगरी यहाँ से चयन करेंगे। और नीचे आपको आना है, यहाँ पर आपको अपना जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है उससे जुड़ी कुछ जानकारी देनी है। जैसे जो सर्टिफिकेट है आपने जो इशू करवाया है वो कहाँ से करवाया है उस अथॉरिटी का नाम बताएंगे, सर्टिफिकेट कब इशू हुआ और डेट बताएंगे और सर्टिफिकेट नंबर जो भी होगा आपको यहाँ पर देनी है। इसी प्रकार आपकी जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, निवास प्रमाण पत्र, वो कहाँ से बनवाया है वो बताएंगे। इसके अलावा कब इशू हुआ है और सर्टिफिकेट नंबर क्या है वो बताएंगे। यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन डिटेल पूछी गई, आपके शरीर में कोई ऐसा निशान हो जो कटा का हो, जला का हो, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। नीचे आना है, यहाँ पर आपको कोई भी एक आईडी कार्ड देना है, जो आप देना चाहे उससे आप यहाँ से चयन करेंगे। और जैसे हमने पैन कार्ड डाला है तो पैन नंबर यहाँ पर डालेंगे, पैन पर क्या नाम है वो आप यहाँ पर बताएंगे। वही कोई अगर आधार कार्ड देना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे वाला जो ऑप्शन है any photo ID issue government authority, जिस पर क्लिक कर कर आप यहाँ पर बताएंगे। आईडी टाइप में आधार कार्ड लिख दीजिएगा, जो आधार नंबर है वो बताएंगे। इस चेक बॉक्स पर टिक करना है और एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे एडिशनल डिटेल पूछी गई है, जिसमें अगर आप दिव्यांगता है चालीस प्रतिशत है उससे अधिक तो यहाँ पर आप एस करेंगे। अब बताएंगे किस प्रकार की दिव्यांगता है, नहीं है तो आप नो करेंगे, ये जानकारी भरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर कम्युनिकेशन डिटेल में रिडायरेक्ट करेगा, जहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछी गई है, जहाँ अभी आप फिलहाल रह रहे होंगे वो एड्रेस आप यहाँ पर बताएंगे। एड्रेस वन में, एड्रेस टू में जो भी आपकी कंट्री होगी उससे आप यहाँ पर चयन करेंगे। स्टेट आपका जो भी होगा बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट जो भी होगा आपको यहाँ से चयन करना है, पिन कोड को आपको बताना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस अलग है तो आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पर आपको फिल करनी है, जो भी होगा जिस अकॉर्डिंग आपके आधार कार्ड पे होगा वो आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर से बाय नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
अब आपको अगले पेज पे रिडायरेक्ट करेगा जहां पर क्वालिफिकेशन की जानकारी देनी है। तो जिस भी बोर्ड से आपने दसवीं के पढ़ाई किया होगा उस बोर्ड का नाम आप लिखेंगे। जो डिटेल हम बता रहे हैं वो बिल्कुल डमी है, आपका जो एक्चुअल डिटेल होगा वही डिटेल आप फिल करिएगा। अब यहाँ पर स्कूल का जो नाम होगा वो आप बताएंगे। आपकी जो नंबर है वो किस प्रकार है, परसेंटेज, सीजीपीए या ग्रेड में, वो आप यहाँ से चयन करेंगे। बताएंगे कि आपको नंबर कितने आए हैं, प्राप्त कितने हुए हैं, ऑप्टेन वाले में जितना प्राप्त हुआ है वो बताएंगे, कुल कितने का एग्जाम हुआ था, मैक्सिमम मार्क्स आप बताएंगे, आपके परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगी, किस साल आपने जो है मैट्रिक पास आउट किया है वो बताएंगे, डिवीजन आपका कौन सा था वो जानकारी देनी है। इसी अकॉर्डिंग इंटरमीडिएट जिस बोर्ड से किया है, जिस स्कूल कॉलेज से किया बताएंगे, सब्जेक्ट आपका क्या था, साइंस, कॉमर्स, आर्ट या अदर, वो आप यहाँ से बताएंगे। आपके इंटरमीडिएट में जो नंबर है, परसेंटेज, सीजीपीए, ग्रेड में है वो बताएंगे, कितना नंबर आपको उसमें मिला है वो बताएंगे, और कुल कितने का एग्जाम हुआ था वो आपको बताना है, परसेंटेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको ईयर ऑफ पासिंग में आपको बताना है किस साल आपने उससे पास किया है। फिर आप नीचे जब आप आएंगे यहाँ पर टाइपिंग स्किल टेस्ट के बारे में पूछी गई है, तो आप बताएंगे कि टाइपिंग जो है आप कौन सा जानते हैं, जैसे हिंदी इंग्लिश दोनों जानते हैं तो हिंदी एंड इंग्लिश वाले ऑप्शन को टिक करेंगे। बाकी नीचे आना है, ग्रेजुएशन अगर आपने किया है तो उसकी जानकारी भी आप दे सकते हैं, नहीं है तो इसे छोड़ सकते हैं। अगर इससे भी अधिक कोई क्वालिफिकेशन किया, पीजी यूजी भी किया होगा तो उसकी भी जानकारी आप हायर एजुकेशन वाले में डाल सकते हैं, नहीं है तो इसे छोड़ेंगे। सब एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर टेस्ट सिटी आता है, तो टेस्ट आपका सिटी जो रहेगा पटना में ही रहेगा, ये चेंज आप नहीं कर सकते। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जिसमें आपको बताया गया है कि सबसे पहले आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। टेंथ का यहाँ पर सर्टिफिकेट बोला गया तो सर्टिफिकेट देंगे, और यहाँ पर टेंथ का जो मार्कशीट है वो बोला गया तो मार्कशीट देना है। फिर ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट देना है, ट्वेल्थ की मार्कशीट देना है। अगर कोई ग्रेजुएशन की जानकारी दिया है तो ग्रेजुएशन का जो भी आपका सर्टिफिकेट होगा, मार्कशीट होगा, उसे देना है। आप बिहार स्टेट के कैंडिडेट होंगे तो आपने जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिया, निवास प्रमाण पत्र, उससे आपको यहाँ पर देना है। अगर आपने हायर एजुकेशन के लिए कोई भी डिटेल दिया है तो वो सर्टिफिकेट देना है। कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना है। फिर आपको नीचे आना है, अदर कोई भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट है तो वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अब जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करते हैं उसे एक बार क्या करें, यहाँ पर व्यू अपलोड फोटो वाले विकल्प पर क्लिक कर कर उसका प्रीव्यू जरूर देख ले। उसके बाद यहाँ पर पेमेंट डिटेल आएगा, जितना भी पेमेंट शो करेगा वो देखने को मिलेगा। नीचे पेमेंट मोड मिलेगा ऑनलाइन, आप इस चेक बॉक्स पर टिक करेंगे। अब आपको डिक्लेरेशन देनी है, सभी चेक बॉक्स पे टिक करना है। एक ऑप्शन कैप्चा कोड का मिलेगा जिसे डालने के बाद एक ऑप्शन प्रीव्यू का मिलेगा जिस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। अब आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट वाले गेटवे पे। पेमेंट आप debit card, credit card, UPI जिस भी माध्यम से करना चाहते हो उस माध्यम को चयन करेंगे, अपनी डिटेल को फिल करेंगे, मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। पेमेंट पूरा होने के बाद इसका जो प्रिंट है निकाल कर अपने पास सुरक्षित संभाल कर जरूर रखेंगे।
इस प्रकार आप सभी कैंडिडेट बिहार बेल्ट्रॉन में जो नई भर्ती निकाली गई है स्टेनोग्राफर का, उसका फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको पूरी जानकारी मिली होगी। कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।